तो आपने देख जारे हैं, सेल पेना, यानि इंट्रा मॉलिक्लर कानि जरोग रेक्शन है ध्यान दीजाए, अल्फा हैड्रूजन नहीं होना चाहिए, अल्फा हैड्रूजन होगा तो एल्डॉल्म जाएगा non-analyzable होना चाहिए ठीक है यानि एक ही molecule में दो कार्मिय ग्रूप होगा और alpha hydrogen भी नहीं होना चाहिए तो ऐसा case बनना है हम लोग को ठीक है alpha hydrogen भी नहीं होना चाहिए यानि intra molecular करने जरूब ठीक है ठीक है इंट्रा molecular करने जरूब तो कोई alpha hydrogen भी नहीं चाहिए ठीक और दो कार्मिय तो ऐसा कब possible होगा एक भी alpha hydrogen भी नहीं चाहिए ध्यान दीजिए यानि दोनों सटे सटे रहेंगे ठीक है double bond O H C double bond O ठीक है clear है यह ग्या हमारे पास अब इसको देखे दोनों carbon पास पास हैं कोई दूसरा बीच पे carbon भी नहीं ठीक है अगर रहता भी है तो इसको भी हम लोग कुछ ऐसा करना पड़ेगा इसके पास कोई alpha-idu नहीं यह निए इसको branch कर दे ठीक है अगर कोई डाल सकते हैं तो मैंसे डाल दे तो branch हुझाएगा फिलाज हम लोग यहां पर देखते हैं simple वाले case में देखते हैं इसके पास कोई alpha-idu नहीं दो carbon compound है ठीक है इसको हम लोग क्या करते हैं oh- heat creeps पे अब इसके होगा किसी पर भी attack कर सकता है दोनों दूसे में तो किसी पर एक nuclear flick attack होगा यहां जाएगा तो अब यह क्या हो जाएगा आपके पास hcoh एगर o- c double bond o और h फिर अब क्या होगा high dead end transfer होगा यह उटके यहां जाएगा और यह वाला high dead end इस पे आएगा और यह उटके यहां जाएगा तो यह हम लोग का कौन से step हो जाएगा h minus transfer ठीक है तो यह हमारे पास आजाएगा c double bond o o h यहां प्या जाएगा हमारे पास c h 2 o minus फिर यहां से proton exchange होगा h plus transfer होगा ठीक है तो यह क्या जाएगा मान पास c o o minus c h 2 o h clear कोई कश्ट ति यह आजाएगा हमारे पास ति यह हमारा क्या हो गया intramolecular कैने जरूज reaction पॉफेक्ट है कोटेंसल तो ध्यान दीजे जहां पर भी ऐसा case आएगा कि non-aldolizable koaldehyde है कार्विल कंपाउंड है तो उस case में अगर दो ऐसे कार्विल कंपाउंड है जिनके पास sulfide होगा नहीं और strong base के करें तो पके तो और को क्या जाएंगे कहने जरूज ठीक है